हाय दोस्तों, welcome back to War of Processors. Poco F5 versus iQOO Neo 7 versus Neo 6 versus Poco X5 Pro लग रहा होगा आपको ये, बट एक्चुअल में आज प्रोसेसर्स का बैटल है। स्नैपड्रैगन 778G एक बहुत रिलायबल प्रोसेसर रह चुका है। स्नैपड्रैगन 870 मेरा ऑल टाइम फेवरेट है, बट मार्केट में दो न्यू प्रोसेसर आ चुके हैं, स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 2 और डायमेंसिटी 8200, जिनकी तगड़ी टक्कर होने वाली है। वैसे प्राइसेस आपको चारों फोन्स के पता ही हैं, पर आपके लिए सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी इन चारों में से कौन सा रहेगा वो वीडियो के एंड में बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। पूरे दो घंटे के लिए बेंचमार्क्स और रियल लाइफ टेस्टिंग करेंगे इनकी, और मजा आएगा देखने में कि न्यू प्रोसेसर्स कितने बेटर है हमारे ओजी प्रोसेसर्स से। और हाँ यार, अगर आप इस चैनल पर न्यू हो तो ऐसे ही प्रोसेसर्स के बैटल और डिटेल्ड कैमरा टेस्टिंग हम यहाँ पर करते हैं, तो अगर आपको ऐसी वीडियोस देखना पसंद है तो सब्सक्राइब जरूर से कर देना और नोटिफिकेशन ऑल पे कर देना ताकि आपको ऐसे वीडियोस सबसे पहले देखने को मिले। अब फटाफट से आपको टेस्टिंग के रूल्स बता देता हूं। चारों फोन्स 100% चार्ज्ड है, ब्राइटनेस एकदम मैक्स आउट कर रखी है, रिफ्रेश रेट भी मैक्स आउट कर रखा है, 120 हर्ट्ज मिलता है चारों ही फोन्स में। परफॉर्मेंस मोड भी मैंने इन तीनों फोन्स में ऑन कर दिया है, बट Poco X5 Pro में कोई डेडिकेटेड परफॉर्मेंस मोड नहीं है। एयरप्लेन मोड भी सब में ऑन कर दिया है और सारे ही फोन्स अपने लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट पर रन कर रहे हैं। दो घंटे की लाइव टेस्टिंग में हम लोग साथ के साथ Battery Drain और हीटिंग भी चेकआउट करेंगे। तो भाई वार्म अप से शुरू कर लेते हैं और दो राउंड Geekbench के रन करते हैं सबसे पहले। तो यार सबसे पहले टेस्ट कंप्लीट कर लिया यहाँ पे Poco F5 ने, बाकी फोन्स का भी थोड़ा वेट करते हैं। सेकंड नंबर पे आ चुका है iQOO Neo 6 और भाई यहाँ पे iQOO Neo 7 ने भी टेस्ट कंप्लीट कर लिया है। थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगा इसे iQOO Neo 6 से, स्नैपड्रैगन 870 से। थोड़ा वेट और कर लेते हैं Poco X5 Pro का। और फाइनली Poco X5 Pro ने भी अपना टेस्ट कंप्लीट कर लिया है। बात करें स्कोर्स की तो स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 2 बहुत ही आगे है, चाहे डायमेंसिटी 8200 हो या फिर स्नैपड्रैगन 870, ऑलमोस्ट सिमिलर प्राइस्ड है तीनों ही फोन्स। अब ऑफकोर्स स्नैपड्रैगन 778G का परफॉर्मेंस आपको बाकी तीनों के कंपैरिजन में काफी कम लगेगा, बट भाई ये थोड़ा सस्ता भी मिलता है बाकी तीनों फोन से। iQOO Neo 7 versus iQOO Neo 6 में आप देखोगे यार सिंगल कोर और मल्टी कोर दोनों में ही iQOO Neo 6 first round में आगे निकल गया है बेंचमार्क्स में। ऑल्दो ये जो डिफरेंस है इससे आपको रियल लाइफ में कुछ मेजर फर्क देखने को नहीं मिलेगा, बट यहाँ पे आप देखोगे स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 2 जो Poco F5 में है उसने काफी ज्यादा स्कोर कर दिया है यहाँ पे दोनों ही सिंगल कोर और मल्टी कोर परफॉर्मेंस में फर्स्ट राउंड में। बट अब चलते हैं हम लोग सेकंड राउंड ऑफ Geekbench में और देखते हैं कि क्या ये फोन्स अपना स्कोर रिटेन कर पाते हैं या फिर अपना स्कोर ड्रॉप ऑफ कर लेते हैं, और क्या इनमें से कोई फोन अपना परफॉर्मेंस इंप्रूव कर पाता है या फिर नहीं।
तो भाई सेकेंड राउंड भी कंप्लीट हो चुका है Geekbench का। सबसे पहले टेम्परेचर्स चेकआउट कर लेते हैं। रूम हो रहा है 31.4 डिग्री सेल्सियस, Poco F5 है 40.7 पर, iQOO Neo 7 हल्का सा ठंडा चल रहा है 40.4 पर, iQOO Neo 6 41.2 और Poco X5 Pro 41.5। Scores की बात करें तो Poco F5 के Snapdragon 7 Plus Gen 2 ने वापस से लीड मेंटेन करके रखी है, सिंगल कोर में भी और मल्टी कोर में भी सभी फोन से आगे है ये। वैसे स्कोर्स का ड्रॉप ऑफ हमें सारे ही फोन्स में देखने को मिला, पर सबसे कम था Poco F5 में। iQOO Neo 7 ने यार यहाँ पे काफी ज्यादा स्कोर ड्रॉप कर दिया है और इसको अगर कंपेयर करें iQOO Neo 6 से तो iQOO Neo 6 ने भी स्कोर ड्रॉप किया था, बट कंपैरेटिवली अभी भी iQOO Neo 6 थोड़ा सा आगे चल रहा है। मैं काफी ज्यादा सरप्राइज हूं क्योंकि रिसेंटली इन दोनों ही फोन्स में अपडेट आया था और उसके बाद से iQOO Neo 7 का परफॉर्मेंस थोड़ा सा कम नजर आ रहा है, एटलीस्ट स्टार्टिंग के बेंचमार्क राउंड्स पर। पर वेट करते हैं फुल टेस्टिंग का ताकि हमें असली पिक्चर समझ में आए कि भाई कौन सा फोन इनमें से तगड़ा परफॉर्म करता है। और यार एक और चीज, प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो Poco X5 Pro और iQOO Neo 6 almost similar prices पे बिक रहे हैं, अभी 2000 का फर्क है दोनों में ही। पर यार जो परफॉर्मेंस है ना 778G की और 870 की, उसमें काफी ज्यादा फर्क आपको देखने को मिलेगा। बेंचमार्क्स में तो दिख ही रहा है, बट रियल लाइफ में भी जब आप फोन यूज करोगे, चाहे आप वीडियो एडिटिंग के लिए यूज करो या गेमिंग के लिए, उसमें आपको फर्क दिखेगा। और लास्ट में हम लोग वीडियो एडिटिंग की भी टेस्टिंग करने वाले हैं तो आपको क्लियर फर्क समझ में आ जाएगा। बाकी बैटरीज की तरफ भी एक नजर डाल लेते हैं। यहाँ पे सबसे ज्यादा बैटरी रिटेन कर रखी है Poco X5 Pro और iQOO Neo 7 ने, दोनों ही 95% पर चल रहे हैं। फिर आता है Poco F5 94% पे और लास्ट है iQOO Neo 6 93% के साथ। खैर अब चलते हैं AnTuTu benchmarking पे। इनके CPU, GPU, memory management सब चीज पर फुल लोड डालेंगे और देखेंगे कि चारों फोन्स के प्रोसेसर्स कितने ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड है। तो भाई चारों फोन्स ने अपना फर्स्ट राउंड AnTuTu benchmarks का कंप्लीट कर लिया है। बैटरी और टेम्परेचर सेकंड राउंड के बाद चेक करेंगे, पर अभी बात करते हैं स्कोर्स की। यहाँ पे आप क्लियरली देखोगे सीपीयू, जीपीयू, मेमोरी मैनेजमेंट या फिर यूजर एक्सपीरियंस सारे ही मामले में काफी आगे निकल गया है Poco F5 अपने Snapdragon 7 Plus Gen 2 के साथ। And although iQOO Neo 6 ने टेस्ट पहले कंप्लीट कर लिया था iQOO Neo 7 से, और स्कोर्स में हमें यहाँ पे फर्क देखने को मिल रहा है, चाहे सीपीयू हो, जीपीयू हो, मेमोरी मैनेजमेंट या फिर यूजर एक्सपीरियंस, सारे मामले में हल्का सा आगे है iQOO Neo 7। ऑल्दो अभी भी मैं बोलूंगा जिस प्राइस पे iQOO Neo 6 मिल रहा है ना, उसके हिसाब से इसका परफॉर्मेंस बहुत ही प्यारा है। एंड फाइनली बात करें यहाँ पे Poco X5 Pro की, तो स्कोर भले ही इसका यहाँ पे सबसे कम है, प्राइस भी साथ ही साथ इसका काफी कम है। Snapdragon 778G का परफॉर्मेंस काफी बैलेंस्ड है एंड I am hoping कि सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट में वो चीज हमें क्लियर पता चल जाएगी। और फिलहाल के लिए चलते हैं अपने सेकंड राउंड पे और देखते हैं कि क्या ये फोन्स अपना स्कोर मेंटेन करके रख पाते हैं या फिर हमें ड्रॉप ऑफ देखने को मिलेगा इनके स्कोर्स में, और क्या इन चारों फोन्स में से कोई अपना परफॉर्मेंस इंप्रूव कर पाएगा।
तो भाई सेकंड राउंड AnTuTu का फिनिश हो चुका है। स्कोर्स की बात करें उससे पहले हम लोग टेम्परेचर्स चेकआउट कर लेते हैं चारों फोन्स का। रूम फिलहाल हो रहा है 32.7 डिग्री सेल्सियस, Poco F5 है 46.5, iQOO Neo 7 51, iQOO Neo 6 47.2 और Poco X5 Pro 44.5। Scores में वैसे यार सारे ही फोन्स में ड्रॉप ऑफ देखने को मिला, लेकिन सबसे कम ड्रॉप ऑफ था Poco F5 और Poco X5 Pro में। iQOO Neo 7 में यार यहाँ पे सबसे ज्यादा ड्रॉप ऑफ देखने को मिला, बट फिर भी फिलहाल के लिए आगे है iQOO Neo 6 से। और आप देख ही सकते हो स्टार्टिंग में इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा था iQOO Neo 7 iQOO Neo 6 के कंपैरिजन में, बट धीरे धीरे करके इसका प्रोसेसर खुल रहा है। सीपीयू, जीपीयू, मेमोरी मैनेजमेंट और यूजर एक्सपीरियंस सारे मामले में हल्का सा आगे है ये। बट भाई आगे की बात कर रहे हैं तो लीड आप यहाँ पे देख सकते हो स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 2 की, काफी ज्यादा पावरफुल है यार ये in comparison to Dimensity 8200 and Snapdragon 870। Anyway batteries भी चेकआउट कर लेते हैं चारों फोन्स की। तो यहाँ पे आप देखोगे सबसे ज्यादा बैटरी एफिशिएंट Poco X5 Pro है, 87% पे है ये अभी। फिर आता है Poco F5, उसके बाद है Neo 7 81% पे एंड लास्ट में है iQOO Neo 6 80% के साथ। अब यार टेस्टिंग का ऑलमोस्ट एक घंटा होने वाला है, काफी देर से चारों फोन्स को हम लोग तड़पा रहे हैं। थोड़ा सा कूल ऑफ टाइम देते हैं चारों ही फोन्स को और वापस से चालू करेंगे अपनी टेस्टिंग को। तो भाई कूल ऑफ टाइम यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। बैटरीज आप चारों फोन्स की चेकआउट कर सकते हो। एक नजर सीपीयू पे भी डाल लेते हैं तो आप यहाँ पे देखोगे डायमेंसिटी 8200 काफी ज्यादा गर्म चल रहा है और यहाँ पे टेम्परेचर फ्लक्चुएशन भी देखने को मिल रहा है, कभी 59 कभी 64। और यार ये जो टेम्परेचर का फ्लक्चुएशन है ना डायमेंसिटी के प्रोसेसर्स में खास करके देखने को मिलता है। बाकी के फोन्स जो स्नैपड्रैगन वाले हैं ऑलमोस्ट कंसिस्टेंट टेम्परेचर अपना मेंटेन कर रहे हैं। सबसे ठंडा चल रहा है Poco X5 Pro 42 degree Celsius पे, iQOO Neo 6 का सीपीयू है 49 डिग्री सेल्सियस और Poco F5 भी बराबर ही है Poco X5 Pro के 42 डिग्री सेल्सियस पर है दोनों। बट खैर अब आगे बढ़ते हैं और चलते हैं जीपीयू की टेस्टिंग पर। इससे हमें पता चलेगा कि लॉन्ग गेमिंग सेशंस में चारों में से कौन सा फोन हमें कॉन्स्टेंटली एफपीएस डिलीवर करेगा और इन सारे फोन्स में से सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा रहेगा। तो भाई थ्री डी मार्क भी चारों फोन्स ने कंप्लीट कर लिया है और भाई फोन का स्क्रीन टच करने से काफी गर्मा गर्म हो गए हैं। एटलीस्ट ये तीन फोन। 778G थोड़ा सा ठंडा चल रहा है, पर मैं टेम्परेचर्स आपको चेक करवा देता हूँ। 32.5 हो रहा है रूम का टेम्परेचर, Poco X5 है 45.7 पर, iQOO Neo 7 काफी गर्म हो गया है 51.4 तक जा रहा है। उसके कंपैरिजन में iQOO Neo 6 थोड़ा ठंडा चल रहा है 45.2 पर। और यार छूकर भी मैंने आपको बताया था, बट वैसे भी आप चेक कर सकते हो कि Poco X5 Pro यहाँ पे सबसे ठंडा चल रहा है 43.6 डिग्री सेल्सियस पे। स्कोर्स की बात करें तो Poco F5 ने सबसे तगड़ा बेस्ट लूप स्कोर निकाल के दिया है यहाँ पे, उससे हल्का सा ही पीछे है iQOO Neo 7 and इन दोनों ही फोन्स के ऑलमोस्ट आधे पर है iQOO Neo 6 अपने बेस्ट लूप स्कोर में। और यार Poco X5 Pro best loop score के मामले में सबसे पीछे रह जाता है, लेकिन अगर स्टेबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे सबसे तगड़ी स्टेबिलिटी Poco X5 Pro ने दिखाई है। इससे फायदा ये है कि जिन ग्राफिक सेटिंग्स पे आप खेल रहे हो उसमें ये आपको फ्रेम रेट कंसिस्टेंटली डिलीवर कर पाएगा। और ये जो बेस्ट लूप स्कोर होता है ना, इससे फायदा ये होता है कि जो हाई ग्राफिक्स को प्रोसेस करने की पावर होती है ना, वो थोड़ी सी इंक्रीज हो जाती है। खैर वापस आते हैं स्टेबिलिटी पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ओवरऑल सबसे बैलेंस्ड परफॉर्मेंस iQOO Neo 6 का था। यहाँ पे आप चेक करोगे iQOO Neo 7 और iQOO Neo 6 में तो काफी डिफरेंस है स्टेबिलिटी के मामले में, और iQOO Neo 7 और Poco F5 में भी यहाँ पे हल्का सा आगे है Poco F5। और यार एक और चीज मैं आपको बता रहा था ना कि डायमेंसिटी के प्रोसेसर्स काफी गर्म हो जाते हैं, तो यहाँ पे आप देखोगे iQOO Neo 7 का जो टेम्परेचर है वो 63 तक पहुंच गया था टेस्टिंग के बीच में, जबकि बाकी सारे स्नैपड्रैगन फोन्स का 48 डिग्री सेल्सियस से नीचे ही था। खैर अब जीपीयू टेस्टिंग तो हो गई, सीपीयू की टेस्टिंग पे चलते हैं। फुल लोड इनके सीपीयू पर डालने वाले हैं पूरे 15 मिनट के लिए और देखते हैं कि चारों फोन्स के प्रोसेसर्स कैसे हैंडल करते हैं इस लोड को और कौन से फोन के सीपीयू का परफॉर्मेंस सबसे ज्यादा ऑप्टिमाइज रहता है। एक काफी सरप्राइजिंग चीज आप यहाँ पे देखोगे, सबसे तगड़ा परफॉर्मेंस Poco X5 Pro निकाल के दे रहा है। iQOO Neo 7 और iQOO Neo 6 में भी आप देखोगे इवन दो थ्रॉटल कर रहा है अभी ये, बट iQOO Neo 6 काफी आगे है iQOO Neo 7 से परफॉर्मेंस के मामले में। बट खैर टेस्टिंग पूरी होने देते हैं, I am sure कि टेस्टिंग के एंड में हमें कुछ और ही रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। तो भाई सीपीयू टेस्टिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है, काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स हमारे सामने हैं। ये ग्राफ्स देखकर भाई आप डरना मत, क्योंकि ऐसे दो घंटे तक लगातार कोई इतना इंटेंसिव टास्क परफॉर्म नहीं करता। बट भाई इंटेंसिव यूजेज पे कुछ ऐसा हाल है चारों फोन्स का। और भाई काफी ज्यादा सरप्राइज्ड हूं मैं देख के कि मैक्सिमम परफॉर्मेंस जो है वो यहाँ पे Poco X5 Pro ने निकाल के दिया है हमें। सबसे आगे था ये अपनी मैक्सिमम परफॉर्मेंस में, इवन स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 2 से। अगर आप एवरेज परफॉर्मेंस भी देखोगे ना तो इसका चारों फोन से बेटर था यहाँ पर। और यार मैं आपको स्टार्टिंग में बोल रहा था ना स्नैपड्रैगन 778G काफी रिलायबल प्रोसेसर है, बट हाँ यार यहाँ पे थ्रॉटलिंग हमें डेफिनेटली देखने को मिली और थोड़ा सा कम पावरफुल है इसका सीपीयू। वहीं अगर मैं बात करूं स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 2 की तो बहुत ही स्टेबल परफॉर्मेंस हमें यहाँ पे देखने को मिला सारे ही मामले में, चाहे मैक्सिमम परफॉर्मेंस हो, एवरेज या फिर मिनिमम। सबसे कम थ्रॉटल किया Poco F5 ने। और यार थ्रॉटलिंग की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे सबसे खतरनाक थ्रॉटलिंग हुई है iQOO Neo 6 में। बट इवन दो इसमें थ्रॉटलिंग हुई, यहाँ पे आप देख सकते हो मैक्सिमम और एवरेज परफॉर्मेंस इसका ज्यादा था iQOO Neo 7 से। iQOO Neo 7 में हमें स्टार्टिंग में काफी थ्रॉटलिंग देखने को मिली, बट उसके बाद इसने अपना परफॉर्मेंस थोड़ा सा अप किया। बट यार यहाँ पे ऐसा लग रहा था कि इसका जो सीपीयू का परफॉर्मेंस है थोड़ा सा लिमिट हो रहा है, वो आप भी क्लियरली देख सकते हो एवरेज और मैक्सिमम परफॉर्मेंस से। खैर अब चलते हैं अपने फाइनल राउंड पर जो है वीडियो रेंडरिंग टेस्ट। चारों फोन्स में मैंने सेम फुटेज इंपोर्ट कर लिया और सब पे एक एक फिल्टर लगा लिया है। इस वीडियो को हम लोग 4K 60 FPS max resolution पर एक्सपोर्ट करने वाले हैं ताकि हमें पता चल जाए कि रियल लाइफ सिनेरियोज में कौन सा प्रोसेसर और कौन सा फोन सबसे पहले रेंडर कर पाता है वीडियो को।
तो भाई यहाँ पे सबसे तेजी से स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 2 ने टेस्टिंग कंप्लीट कर ली है। Poco F5 काफी ज्यादा आगे है बाकी तीनों ही फोन से। और iQOO Neo 6 की बात करें तो यहाँ पे यार ये ऑलमोस्ट डबल स्पीड से कर रहा है iQOO Neo 7 के कंपैरिजन में। एंड ऑफ कोर्स 778G थोड़ा सा कम पावरफुल प्रोसेसर है, इसलिए ये थोड़ा सा स्लो रेंडर कर रहा है बाकियों के कंपैरिजन में। तो वही यहाँ पे आप देख सकते हो कि iQOO Neo 6 में ऑलरेडी टेस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो रेंडर हो चुकी है, बट iQOO Neo 7 अभी भी एक्सपोर्ट कर रहा है वीडियो को। थोड़ा सा और वेट करते हैं iQOO Neo 7 और Poco X5 Pro का, और आप टाइम से फिगर आउट कर सकते हो कि कितनी ज्यादा देर लगेगी इसको iQOO Neo 6 के कंपैरिजन में वीडियो एक्सपोर्ट करने में। तो भाई फाइनली चारों फोन्स की वीडियो रेंडर हो चुकी है। सबसे तेजी से Poco F5 ने वीडियो रेंडर की थी, फिर iQOO Neo 6 ने, उसके बाद Neo 7 ने एंड फाइनली Poco X5 Pro ने। बाकी टाइमिंग में डिफरेंस आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हो, कौन से फोन ने कितनी देर में वीडियो एक्सपोर्ट करी। और खैर एक आखिरी नजर हम लोग टेम्परेचर्स और बैटरी पर डाल लेते हैं। यहाँ पे आप देखोगे सबसे ज्यादा गर्म अभी भी iQOO Neo 7 का प्रोसेसर हो रहा है, 64 से लेकर 67 के बीच में फ्लक्चुएट कर रहा है अभी भी। And although Poco X5 Pro ने सबसे आखिरी में रेंडर की थी वीडियो, बट यार Poco X5 Pro का टेम्परेचर देख लो, काफी अच्छा मेंटेन कर रखा है इसने। मैंने आपको बोला ही था 778G काफी रिलायबल प्रोसेसर है। एंड ऑफ कोर्स सबसे पहले वीडियो रेंडर करके Poco F5 एकदम ठंडा हो चुका है, अभी 43 डिग्री सेल्सियस पे है। और बैटरी की बात करें तो सबसे ज्यादा एफिशिएंट यहाँ पे Poco X5 Pro था अपने 778G के साथ, बट यार यहाँ पे मानना पड़ेगा Poco F5 का Snapdragon 7 plus Gen 2 भी बहुत ही ज्यादा बैटरी एफिशिएंट है, 69% पे है ये इतनी तगड़ी परफॉर्मेंस के बाद भी। बाकी दोनों ही iQOO Neo 6 और iQOO Neo 7 ऑलमोस्ट बराबर बैटरीज है इनमें। Neo 7 61% पे है और Neo 6 60% पे। तो ओवरऑल सारी टेस्टिंग आपने देख ली है। स्नैपड्रैगन 870 और 778G थोड़े पुराने जरूर हैं, बट अभी भी इनमें बहुत दम है। प्राइस में दो हजार रुपए का फर्क है। X5 Pro थोड़ा सस्ता है Neo 6 से, ऑल्दो सीपीयू इसमें iQOO Neo 6 के जितना पावरफुल नहीं है, बट इसमें कुछ एडेड एडवांटेजेस हैं, जैसे 3.5 mm जैक और IR blaster, जिससे टीवी और एसी कंट्रोल कर सकते हो आप बिना रिमोट के। अब अगर बैटरी बैकअप आपको बेटर चाहिए, थोड़ी बहुत कैजुअल गेमिंग करनी है, प्लस 3.5 mm जैक और IR blaster जैसे फीचर्स आपकी प्रायोरिटी है, तो आप Poco X5 Pro pick कर सकते हो। बट यार अगर आपको इसी प्राइस पे कॉम्पिटिटिव गेमिंग करनी है, कैमरास थोड़े से ज्यादा पावरफुल चाहिए और कंटेंट क्रिएशन आपकी प्रायोरिटी है, तो iQOO Neo 6 एकदम स्टील डील पर चल रहा है 25,000 में। तो भले ही 2000 महंगा है ये Poco X5 Pro से, थोड़े एडेड एडवांटेजेस इसमें भी हैं। बाकी iQOO Neo 6 versus iQOO Neo 7 की बात करें तो यार परफॉर्मेंस में ऑलमोस्ट 19-20 का फर्क रहता है। किसी मामले में iQOO Neo 6 थोड़ा सा आगे है तो किसी में iQOO Neo 7। वैसे डे टू डे यूजेज में आपको ज्यादा फर्क नहीं दिखाई देगा, मेन फर्क 5G का है। Neo 6 भी 5G है वैसे, बट Neo 7 में आपको डुअल 5G का ऑप्शन मिलता है और थोड़े से ज्यादा 5G बैंड्स। तो यार थोड़ा ज्यादा फ्यूचर प्रूफ है iQOO Neo 7। वैसे कैमरास में फर्क देखना है तो उस पर मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, ऊपर आई बटन में चेकआउट कर लेना। बट अब बात करते हैं Poco F5 की। तो यार Snapdragon 7 Plus Gen 2 का बैटरी ऑप्टिमाइजेशन काफी तगड़ा लगा मुझे Poco F5 में। इवन परफॉर्मेंस वाइज भी ये Dimensity 8200 और Snapdragon 870 से काफी बेटर था, चाहे CPU GPU performance हो या फिर वीडियो एडिटिंग। iQOO Neo 7 और Poco F5 का कैमरा कंपैरिजन देखना है तो अभी के अभी नीचे सब्सक्राइब दबा दो और नोटिफिकेशंस को ऑल पे कर लो, क्योंकि कैमरा कंपैरिजन वीडियो जल्द आने वाला है। बाकी इनके कंपैरिजन में अगर आपको और भी कोई फोन देखना है तो नीचे मुझे कमेंट्स में बताना और मैं आप लोगों को मिलता हूं नीचे कमेंट सेक्शन में ही।